नमस्कार सभीकों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल ओनलाइन कमिस्ट्री में हमने ओनलाइन टेस्स सीरीज फोर PGT कमिस्ट्री स्टार्ट कर रखी है तो आप बहुत से बहुत कैंडिडेक इस के साथ चुरिए इसमें मैं कमिस्ट्री के most important या previous year papers में जो भी questions आए होए हैं वो 10 से 20 questions आप लोगों के साथ discuss करती हूँ discuss भी नहीं कहूंगी इसमें मैं वो 10 से 20 questions आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ आप लोगों खुद वो solve कीजिए और अपना self evaluation कीजिए कि आपके कितने marks आते हैं हर question one point का रहेगा वो मुझे नीचे comment करके जरूर बताईएगा कि आपके कितने marks आए और किसी भी question में आपको doubt है आप solve नहीं कर पा रहे हैं तो भी नीचे नीचे comment box में जरूर comment करिए मैं आपको उसका solution भी बताँगी चलिए ज़्यादा time में लेते हुए हम शुरुवात करते हैं हमारे online test series के आज दूसरे test के लिए तो online test series का मेरा पहला question है आज का pH of the neutralization point of 0.1 normal ammonium hydroxide मतलब कि NH4OH plus HCl अगर आपको दे रखा है तो इसका neutralization point क्या होगा NH4OH आपको क्या देगा OH negative HCl आपको क्या देगा Hboski तो वहां से यह neutralized होते हैं water बनाते हैं तो basically यह क्या है हमारा weak base है और यह क्या है strong acid है ठीक है तो अब strong acid strong base होता है तो मैं आपको hint दे देती हूँ question आपको solve करिएगा ठीक है तो अब strong acid strong base होता है तो जो pH होती है वो neutralization point जो होता है pH वहां पर 7 होता है क्योंकि strong acid strong base में तो immediately completely neutralize हो जाता है और H2O बनता है ठीक है लेकिन यहां पर क्या है अब हमारा यहां पर H2O नहीं होता है यहां पर हमारी pH 7 नहीं होगी क्योंकि NH4OH completely OH negative नहीं देते dissociate नहीं होता है weekly dissociate होता है HCL strong acid है तो acidic pH जादा रहेगी क्योंकि H positive जादा होंगे तो अब आप तेक लीज़गे कि 8 और 9 और 6 इनमें से acidic pH साथ से कम जो होते है उनकी क्या होती है acidic pH होती है तो आपको उसे साथ से सोल नहीं करना अपना concept लगाकर यहां पर answer निकालना है चलिए बढ़ते हैं दूसरे question कियो which of the following is not expected to show paramagnetism paramagnetism क्या होता है अनुचुंकिया गुन मतलब कि magnetic field में जो attract होते है यह magnetism को attract करते हैं तो वह कितर कहलाते हैं अनुचुंकिया गुन paramagnetism उसके लिए क्या होना चाहिए paramagnetism के लिए unpaired electron होना चाहिए paramagnetism के लिए तो अब आप देख लिजिए इन बाकी चारो complex में इसे कौंसा ऐसा complex है कि जिसमें unpaired electron नहीं है तो जिन में unpaired electron नहीं है वो आपका answer हो जाएगा तो second or third option में आपको doubt हो सकता है लेकि मैं बता दूँ कि जो third option है उसमें एक प्लस two oxidation statement जब भी प्लस two oxidation statement होता है तो यह outer orbital complex मनाता है चलिए बढ़ते हैं अब हमारे तीसरे question क्यों तीसरा question क्या कहता है यह तीसरा question assertion and reason वाला है तो assertion कथन हमारा क्या है कि pupil taking a lot of salty food experience the puffiness or swelling card edema मतलब कि जो pupil नमक वाला भूजन जादा लेते हैं उनके puppy nice or swelling हो जाती है उसे हम edema कहते हैं और ऐसा क्यों होता है इसका उन्होंने reason दिया है क्योंकि water का retention होता है tissue cells में and intracellular spaces में water का high concentrated solution से low concentrated solution की और जो जाना क्या कहलाता है आपका osmosis तो आप देख सकते हैं कि पानी osmosis नमक वाला जो भी solution होगा वो क्या होगा उसमें पानी कम होगा मतलब कि उसकी low concentration होगी और दूसरा high concentrated वाला solution होगा तो फिर अब osmosis पानी कहां जाएगा osmosis की कारण और यह उसका answer reason, assertion and reason दोनों correct है, reason is correct explanation of a है या both assertion and reason are correct है, but reason is not the correct explanation of a, a is correct, r is incorrect, r is correct, a is incorrect तो अब आप सोच समश के यह ऐसा question सोफ करिएगा और answer एक करिएगा चले बढ़ते हैं fourth question के दिए, which of the following statement is false? इनमें से false statement कौन सा है, कि London smoke is oxidizing in nature, London smoke causes bronchitis, London smoke is formed in winter, London smoke contains esterosophore droplets तो मैं आपको बता दूं कि जो smoke होता है, वो basically two type का होता है, smoke, एक होता है London smoke, एक होता है photochemical smoke, ठीक है London smoke में basically SO2 and carbon particles होते हैं, वो winters में बनता है, यह photochemical smoke जैसे की नाम से ही है, पता चलता है, यह क्या होता है, light की presence में बनता है, और इसमें पर-oxyacetyl nitrate, RCW nitrate, RCW NO2 होता है, तो पर-oxyacetyl nitrate होने के कारण, यह बहुत ज्यादा oxidizing in nature होता है, photochemical और लंदन में carbon particle and SO2 होने के कारण, वो बहुत ज्यादा, क्या होता है, reducing in nature होता है ठीक है, तो मैंने वैसे तो आप 5 से बताई थी है, तो which of the following statement is for, London smoke is oxidizing in nature अगर आपको environmental science के modes चाहिए या video चाहिए तो मजे मीचे comment box में चरोद बताईएगा चलिए, अब हम भड़ते हैं हमारे next question, in the preparation of sodium carbonate, which of the following is used? तो इसके answer के लिए मैं आपको hint देदू, कि आपको salve process ध्यान में रखना है, salve process में Na2CO3 बनाने के लिए sodium chloride, NaCl plus क्या चीज़ यूज़ करते हैं वो आप इमेन हिंद देदी है, तो इसका answer करिएगा ऐसे question जो होती है, वो KVS में बहुत आते हैं तो इसकी मैंने आपके लिए test series जो ही start करी है, कि बहुत सो दच्चों के concept सब क्लियर होते हैं तो इस type के questions में जो थोड़ी सी cramming type वाली question होते हैं, उनके कारण वो पीछर जाते हैं तो यह भी ऐसे question पहुत आते हैं, तो आप ध्यान रख लेगा 6th question है, boric acid is called acid because it's molecule Acids क्या होते हैं, जो H positive देते हैं, यह OH negative accept कर लेते हैं तो वो क्या होते हैं, acids, तो अब आप देख लेने, boric acid H3PO3 Acidic क्यों होता है, क्या यह H positive देता है, gives up a propone देता है और अगर आप देखा जाए, तो प्रोटोन देना and H positive देना एक ही बाद देता है, accept OH negative ion form तो ऐसा मैं इसलिए कह रहे हूं, कि कई बाद दो option same भी होते हैं तो आप समझ जाते हैं, कि answer क्या होना चाहिए, तो अपनी पूरी-पूरी Intelligency का और presence of mind का use करते हो है, हमेशा exam देना चाहिए Accept OH negative from water releasing proton and combines with proton from water molecules तो आप देख सकते हैं कि क्या इसका option सही होगा चलिए बढ़ते हैं 7th question के लिए 10 ml of 2 molar NaH solution is added to 200 ml of 0.5 molar of NaH solution What is the final concentration? दोनों आपको NaH दे रखी हैं Concentration जो होती है हमारी total mole per liter में होती है आपको दोनों के इसके moles निकालने हैं इसके moles निकालने हैं Total solution का volume add कर देना है आपका answer आ जाएगा कोल मिला के आपको करना क्या है M1 V1 plus M2 V2 कर देना आपका answer आ जाएगा Total molality आ जाएगी ठीक है तो यह हो गया 7th अब पढ़ते हम 8th question में Match the terms given in column 1 आपको column 1 दे रखी है Column 2 दे रखी है आपको सही बताना है कि A के लिए सही क्या है Column 2 में B के लिए सही क्या है तो हम देखे तो जो soda water होती है soda water में क्या होती है CO2 gas plus water में add गए जाती है तो आप देख सकते है soda water के लिए यहाँ पे gas in liquid क्या होगा sugar solution में क्या होती है sugar dissolved in liquid तो इस तरीके से german silver क्या होता है silver plus Ag plus Cu air क्या होती है आपका mixture of gases तो आप इस तरीके से hydrogen gas in palladium यह तो देखी दिया gas on solid तो आप देख सकते हैं कौन सा solution कौन से क्या बढ़ता है 9th question है 9th question है आपका the most stable confirmation of 2,4 hexadiene 2,4 hexadiene most stable confirmation कौन से होती है anti या कहें हम e form या कहें हम transform ठीक है तो अब आप इसमें से देख सकते हैं कि यह जैसे C double bomb C है तो इसमें biggest biggest molecule कहां पे है वो transform में है या cis form में है जैसे यह दोनों C है biggest कहां पे है तो इस हिसाब से आप देखिए कि आपका सही answer क्या होगा 10th electronic configuration आपको 4 elements A, B, C, D क्या electronic configuration दे रखा है और आपसे पूश रखा है कि correct order of increasing tendency to gain electron क्या होगा gain electron यह एक्सेप्ट कौन करेगा यानि कि electron जो बंदूता है या electron enthalpy है वो किसकी highest होएगी आपका टेख सकते हैं अगर्प में जाने पी जाने पी क्या होगा कि अगर्प में जाने पी क्या होती है प्रीज होती है electron बंदूता या electron affinity तो अब आप देख सकते हैं कि यह हैलोजन है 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 यह हैजेजन है है फिर उसके बाद s-block जो noble gases होती है उनकी electron enthalpy zero होती है क्यों zero होती है? क्योंकि they don't require any electron, they are already stable configuration तो यह थिया हमारे 10 questions, यह है हमारी answer sheet जहां पर मैंने इन 10 questions के answer आपको लिख दिये हैं जरूर सही यह सभी questions solve करियेगा and सही अपने answer एक page पे लिखियेगा and last we match करियेगा और देखियेगा आपके कितने points आए और जरूर मुझे दोस्तों नीचे comment करके बताईएगा कि आपको यह effort online test series कैसी लग रही है ताकि मैं बहुत ज़्यादा motivated रहूं ऐसी test series आपके लिए और लाने के लिए चलिए मिलती हुआने next video में तब तक के लिए जैहिं जैभारत